Now students, revision में हम लोग आगे बढ़ते हैं फटाफट, ठीक है ना। और कल की क्लास में हम लोगों ने क्या किया था, कल की क्लास में बच्चों हम लोगों ने शायद डिकम्पोजिशन रिएक्शन और उसके टाइप्स मैंने आपको बताए थे कि कैसे कैसे टाइप हो सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके। तो आइए बढ़ते हैं। सबसे पहले बच्चों देखिए डिकम्पोजिशन में, थर्मल डिकम्पोजिशन में हमें फर्स्ट एग्जाम्पल दिया हुआ है, ठीक है ना। तो ये एग्जाम्पल कल मैंने आपका डिस्कस कर लिया था। कैल्शियम कार्बोनेट को हीट किया था इन्होंने, तो कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड बना था, ये कल हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके। अब देखिए बच्चों यहाँ पर इन्होंने, यस देखिए बच्चों एक इंपॉर्टेंट बात है, ये रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर जरा गौर करिएगा। एक्टिविटी 1.6, ओके बच्चों, ठीक। तो देखो क्या कह रहा है, कह रहा है 2 ग्राम लेड नाइट्रेट पाउडर ले लीजिए। 2 ग्राम क्या करेंगे, लेड नाइट्रेट पाउडर ले लेंगे, ठीक है ना। कह रहा है कि बॉइलिंग ट्यूब में ले लो, ठीक है भाई, ये रही बॉइलिंग ट्यूब। और देखिए ये इस तरीके से इसको हमने थोड़ा टेढ़ा कर दिया, ऐसे तिरछा कर देंगे ना, गैस वैस निकलेगी ना तो हमारे फेस पे ना आ जाए, इसलिए इसको हम थोड़ा सा ऐसे तिरछा कर देंगे ऐसे, है ना, ठीक। चलो अब देखो बच्चों ध्यान से, कह रहा है कि लेड नाइट्रेट ले लो 2 ग्राम, तो इसमें 2 ग्राम लेड नाइट्रेट ले लिया। Hold the boiling tube with a pair of tongs, heat it over a flame as shown in the figure. What do you observe? Note down the change. You will observe the emission of brown fumes. These fumes are of nitrogen dioxide. The reaction that takes place is, हाँ भाई अब सुनिए बच्चों ध्यान से, देखिए बच्चों सबसे पहले ये रिएक्शन देखिए NCERT की, ऐसा कुछ लिखा भी मैं आपको पूरी रिएक्शन करके दिखाऊंगा, आप परेशान मत हो बच्चों, मैं आपको पूरी रिएक्शन करके दिखाऊंगा, लेकिन आप लोग एक ओवरव्यू इसका ले लीजिए जल्दी से। देखिए बच्चों ये आपका लेड नाइट्रेट था, PbNO3 whole twice, अभी मैं आपको बना के दिखाऊंगा। सॉलिड होता है, याद करना है, फेज याद करना है। NCERT में जितने फेज हैं किताब खोल के ऐसे देखो, सॉलिड, अच्छा सॉलिड, फिर अपने मन में पूछो कि लेड नाइट्रेट क्या होता है, सॉलिड, हाँ लेड नाइट्रेट क्या होता है, सॉलिड, ठीक है। जिसके पास टाइम है गूगल करके आप इमेज देख लीजिए, लेड नाइट्रेट क्या होता है आपका, सॉलिड होता है, ठीक, ओके बच्चों। फिर इसको आपने हीट किया तो बच्चों आपका लेड ऑक्साइड निकलेगा, ठीक है, लेड ऑक्साइड बनेगा, सॉलिड होता है, ठीक है। लेड ऑक्साइड, मेटल के जो ऑक्साइड होते हैं ना, ध्यान सुनो बच्चों, मेटल के जो ऑक्साइड होते हैं जनरली वो सॉलिड होते हैं, और लेड एक मेटल है, पीबी क्या होता है, लेड, लेड एक मेटल है, मेटल के जो ऑक्साइड होते हैं जनरली सॉलिड होते हैं, जैसे कि आपने देखा था आयरन का ऑक्साइड कल देखा ना, ठीक है ना, Fe2O3 ferric oxide solid था, तो मेटल कौन है, लेड यहाँ पर, तो लेड का जो ऑक्साइड होगा सॉलिड होगा, ठीक है, ऐसे थोड़ा सा याद कर सकते हो और क्या, ठीक है, लेड ऑक्साइड सॉलिड है। उसके बाद बच्चों नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन गैस भी यहाँ पर निकलती है। अब बच्चों खास बात ध्यान से सुनिए, very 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 important, note लगाओ फटाफट से अपनी बुक में बच्चों। नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस का कलर, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस का कलर, ठीक है बच्चों, ये आपका होता है कैसा, ब्राउन, ये ब्राउन कलर का गैस निकलेगा यहां पर, ये देखिए ब्राउन फ्यूम्स निकलेंगी, ठीक है ना, यहां से देखिए ब्राउन फ्यूम्स निकलेंगी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों। तो दो तीन बातें क्या मैं आपको याद करा दूं, क्या मैं आपको कल से दो तीन बातें याद करा दूं बच्चों, ठीक, ध्यान से चेक करिए।
कल आपने पढ़ा था फेरस सल्फेट का कलर, है ना, F E S O four dot seven S two, इस सॉल्ट का आपने कलर बच्चों पढ़ा था, ठीक। और ये कलर कैसा होता था बताइए, ग्रीन होता था। इसको आपने गर्म कर दिया था, वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन निकल गए थे तो व्हाइट हो गया था, ठीक। कॉपर सल्फेट का बच्चों कलर, कॉपर सल्फेट का colour C U S O four dot five S two O, ये आपका कलर कैसा होता था, ये आपका कैसा होता था, ब्लू कलर का होता था, ठीक है। इसको आपने गर्म कर दिया था तो व्हाइट हो गया था, क्योंकि इसका फाइव एस टू ओ निकल जाएगा, ठीक है। ये तो अभी आपने एक नया कलर पढ़ा है बच्चों, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। इतने स्टार लगा लो कि पूछो मत कितने स्टार लगा लो। वो आपसे बोलेगा कि ब्राउन कलर की गैस निकलती है, तो उसके बारे में कुछ आपसे पूछेगा, कुछ हिंट विंट देगा। भैया पूरी रिएक्शन आपको याद होनी चाहिए कि लेड नाइट्रेट को गर्म कर रहे थे हमारे सिलेबस में, तभी नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस निकली थी। और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस का कलर कैसा था, ब्राउन। ब्राउन फ्यूम्स निकलेंगी बच्चों यहाँ पर, ठीक है ना, brown brown brown, very very. अरे इसी पे तो सवाल आएगा, ठीक। या तो कहो सीधे आपको सवाल दे दे ऑप्शन में कि जब हम लेड नाइट्रेट को गर्म करते हैं तो ब्राउन फ्यूम्स निकलते हैं कौन सी गैस के, नीचे ऑप्शन दिया रहेगा नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड, देखिए ये नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड है, dia nitrogen monoxide N two O, di nitrogen pentaoxide N two O five और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। इतने ऑप्शन नीचे दिए रहेंगे, आपको इस पे टिक करना है, ठीक। इसका रिवर्स क्वेश्चन भी पूछ सकता है कि लेड नाइट्रेट को जब हम गर्म करते हैं बच्चों तो जो गैस निकलती है उसका कलर बता दो, ठीक, उसका कलर बता दो, ठीक है ना, ओके। हाँ एसिडिक गैस है, बच्चा एक पूछ रहा है कि एसिडिक गैस है, बिल्कुल एसिडिक गैस है, क्योंकि नॉन मेटल का जो ऑक्साइड होता है वो एसिडिक होता है, ठीक है। हमने मेटल नॉन मेटल में पढ़ा है, नॉन मेटल है कौन, नाइट्रोजन क्या है, नॉन मेटल, और उसका ऑक्साइड है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, तो नॉन मेटल है। नॉन मेटल का ऑक्साइड कैसा होता है हमारा, एसिडिक इन नेचर होता है, ठीक है ना। अच्छा तो ये चीज़ है, तो ये एसिडिक नेचर है, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो बच्चों अब आपको मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा, आप हैंडल कर लोगे। आइए इस रिएक्शन को लिखते हैं और हम लोग बैलेंस करते हैं। देख लीजिए बच्चों एक बार फिर से, पता है कुछ बच्चे कह रहे थे कि सर इसका ट्रिक बता दो, इसका ट्रिक विक कोई नहीं होता है, इसका आप कोई ट्रिक नहीं, इसका सीधे आप प्रोडक्ट याद करोगे। ज्यादा से ज्यादा नाइट्रेट है तो कौन सी गैस निकलेगी, NO2। जैसे कार्बोनेट होता था, कार्बोनेट होता था तो कौन सी गैस निकलती थी, ठीक है, ओके। क्या व्हाट अबाउट कॉपर नाइट्रेट, क्या पूछना चाहते हो आप? ओके, जो अभी क्या कॉपर नाइट्रेट को आप गर्म करना चाहते हो? देखिए नाइट्रेट जहां पर भी होगा बच्चों कौन सी गैस निकलेगी बताइए, कौन सी गैस निकलेगी, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। तो कॉपर नाइट्रेट को अगर आप गर्म करोगे, ठीक है, तब भी आपका जो है ना, ना, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस निकलने की संभावना है, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके। लेकिन मैं आपको बार बार फिर से बोलूंगा, ठीक है, जो आपके कंपाउंड बच्चों सिलेबस में है, ठीक है ना, वही एग्जाम में आएंगे, यानी कि एनसीईआरटी में जो है वही आपके एग्जाम में आएंगे डीकंपोजिशन के, ठीक है, एनसीईआरटी और एनसीईआरटी एग्जाम्पलर में, और लास्ट टेन ईयर भी देख लेंगे, परेशान ना हो, ठीक है ना। लेकिन हाँ आपका कहना सही है भाई कि अगर वो कॉपर नाइट्रेट को गर्म कर रहा हो, ठीक है, अगर वो कॉपर नाइट्रेट को गर्म कर रहा हो, ठीक है ना। अब देखो बच्चे ये सब ये गलत बात है, पता है, एक बच्चे ने जनरल इक्वेशन ही लिख दी कि भैया कोई भी नाइट्रेट होगा उसको गर्म करोगे तो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड निकलेगी, मेटल का ऑक्साइड। ऐसा मैंने आपको, जिन्होंने जो पुराने बच्चे होंगे उनको पता होगा मैंने क्या पढ़ा है बताओ, मैंने केमिस्ट्री पढ़ा, अभी ये रिवीजन क्लास चल रही है, ये सब डिस्कस नहीं करना चाहिए। मैंने ये पढ़ा है भाई, आपके और मेरे कहने से कुछ नहीं होता है केमिस्ट्री में, सुना, आपने कोई रूल देखा और उसको फटाक से रूल बना लिया, ऐसा नहीं होता है। इसलिए किताबों में जितनी रिएक्शन है वही हमें अच्छी तरीके से याद करनी, बाहर से इसीलिए नहीं पूछा जाता है। केमिस्ट्री में लेबोरेटरी में पहले रिएक्शन करी जाती है, रिजल्ट निकाला जाता है, फिर उसका कारण बना के तब बुक में प्रिंट किया जाता है, ठीक। ये मैंने कई बार आपको बताया हुआ है। हाँ, एग्जाम्पलर, एग्जाम्पलर में होगा, मना नहीं कर रहा हूँ, मैं एक बात बता रहा हूँ, ठीक है, करेक्ट। लेकिन आप जैसे बच्चे कह रहे हैं मेटल का नाइट्रेट कोई भी ले लो आप, है ना, जैसे कि यहाँ लेड नाइट्रेट ले लिया तो आपका सर क्या बनेगा, मेटल का ऑक्साइड, बिल्कुल सही कह रहे हो, मेटल ऑक्साइड बनेगा, ठीक है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड बनेगा, ऑक्सीजन, बिल्कुल आपकी बात सही है। लेकिन क्या हर एक मेटल का नाइट्रेट ऐसा करता होगा, है ना, तो जरूरी नहीं है ना, ठीक। कितने टेम्परेचर पे कौन करता है कौन नहीं, तो सब बात की बात है। तो एनसीईआरटी और एनसीईआरटी एग्जाम्पलर में जो भी है बच्चों, आप उसको अच्छी तरीके से तैयार करेंगे। दूसरी बात, एक बात बता देना हूं भाई, अब देख लो, मान लो बच्चों उसने किसी का, बच्चे कह रहे हैं कॉपर नाइट्रेट ले लो सर, तो अगर भाई उसने दे ही दिया एग्जाम में कॉपर का नाइट्रेट, तो हम लोग भाई टेंथ क्लास के स्टूडेंट है ना, तो हम जो पढ़ के गए अपने नॉलेज से उससे हम रिलेट करा लेंगे, इससे आप रिलेट करा लीजिएगा, ये लीजिए, ठीक, तो ऐसा सिमिलर बना दीजिएगा, क्या दिक्कत है, ठीक है। और अभी देखिएगा, अभी हम लोग लास्ट टेन ईयर में करेंगे उसमें भी आएगा, ठीक है। लेकिन हम लोग बेवजह से अपने मन में कोई क्वेश्चन पूछें, सोचें, बेवजह की रिएक्शन सोचें, तो वो जरूरी नहीं है। मेरे ख्याल से आप मेरी बात समझ रहे हो, एनसीईआरटी, एनसीईआरटी एग्जाम, ठीक। <clears throat> और इसको पढ़ने के बाद अगर कुछ फंस जाएगा तो हम एनसीईआरटी वाली नॉलेज अपनी याद रख के और एग्जाम में करके चले आएंगे। बहरहाल अब यहां पर आप देखो, जल्दी से आओ, इधर आओ, फटाक से पहले रिएक्शन कराओ। ब्राउन कलर की फ्यूम्स है बच्चों, आ जाओ। सुनो बच्चों, लेड पे चार्ज बताइए कितना होता है जल्दी से, कितना याद है? लेड पे चार्ज, लेड पे चार्ज, लेड पे चार्ज बताओ भाई जल्दी से, टाइम नहीं है। लेड पे चार्ज बताओ, पीबी पे कितना चार्ज होता है जल्दी से। हाँ हाँ, एक बच्चा, दो बच्चा, तीन बच्चा, ठीक, very good very good very good very good, ठीक है। लेड पे टू प्लस चार्ज होता है। नाइट्रेट क्या होता है, N O three, single minus या टू माइनस या थ्री माइनस कितना होता है जल्दी बताइए, देखते हैं क्या याद है आपको। Minus one, very good very good very good very good, ठीक, वन माइनस होता है। बना लो बच्चों, ये इधर जाएगा, ये इधर आएगा, तो पीबी के नीचे वन लिखा नहीं जाता है, फिर भी मैंने लिख दिया। और ये पॉलीएटॉमिक आयन है सर, एनओ थ्री, और इसको पे ब्रैकेट लगा के इसका होल ट्वाइस इधर जाएगा, और वन लिखा नहीं जाता है तो आएगा पीबीएनओ थ्री का होल ट्वाइस, सही है, ओके। और इसको हमने क्या कर दिया, हीट कर दिया, ठीक, इसको हमने क्या कर दिया, हीट कर दिया, ठीक है स्टूडेंट्स। और याद तो आप करके गए हो, तो लेड का ऑक्साइड बना दो बच्चों। तो लेड का ऑक्साइड बच्चों कैसे बनेगा बताइए, पीबी के ऊपर टू प्लस होता है, ओ के ऊपर बच्चों टू माइनस होता है, तो आंसर क्या आएगा बताइए, टू से टू कटेगा, पीबीओ आ जाएगा, वेरी गुड, ठीक, तो लेड ऑक्साइड हो गया। अच्छा बच्चों, हम लोग अपनी बुक से याद करके जाएंगे भाई, सपने नहीं आते हैं, हमें याद करना पड़ेगा। अच्छा, किसी टीचर को क्यों याद होता है, टीचर को याद हो जाता है गूगल गूगल पे देख के और प्रैक्टिकल करके, है ना, स्कूल्स वगैरह में टीचर जाते रहते हैं भाई, प्रैक्टिकल एक्टिकल करते रहते हैं, उनको याद हो जाता है। अब आपका लेबोरेटरी होता नहीं इसलिए आपको याद नहीं है, कोई बात नहीं, गूगल पे देख लीजिए लेड नाइट्रेट कैसा दिखाई पड़ता है सॉलिड, ठीक। तो ये देखिए सॉलिड हो गया, लेड ऑक्साइड आपका सॉलिड हो गया, ठीक है बच्चों। नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस निकल जाएगी और इस गैस का जो कलर होगा कैसा होगा, ब्राउन, ठीक है, कैसा है, ब्राउन फ्यूम्स है, ठीक। उसके बाद बच्चों ऑक्सीजन गैस यहाँ पर निकल गई, तो ये किसका एग्जाम्पल है, क्योंकि आपने हीट दिया है और एक सिंगल कंपाउंड तीन सब्सटेंसेस में ब्रेक हो गया है, ठीक है बच्चों, ओके। एक सब्सटेंस तीन सिंगल, वन टू थ्री कंपाउंड आपके पास बन रहे हैं प्रोडक्ट में। कंपाउंड नहीं, ये तो एलिमेंट है आपका ऑक्सीजन, ये दोनों कंपाउंड है, तीन सब्सटेंस बन रहे हैं, एक दो तीन, ठीक है ना। तो बच्चों ये किसका एग्जाम्पल है, डीकम्पोजिशन का, सही है। और कौन सा डीकम्पोजिशन है, कल बताए थे आपको, तीन तीन डीकम्पोजिशन बताए थे, बताइए थर्मल वाला है या फोटोकेमिकल है, लाइट की हेल्प से किया है या इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प से किया है, थर्मल वाला है, वेरी गुड, ठीक है। तो थर्मल डिकम्पोजिशन है, जब हीट की हेल्प से हम डिकम्पोजिशन करते हैं तो उसको थर्मल डिकम्पोजिशन बोलते हैं, ठीक है बच्चों। फटाफट बैलेंस कर लीजिए। बैलेंस करने के लिए मैंने क्या सिखाया है बताइए, बैलेंस करने के लिए मैंने आपको सिखाया सबसे पहले पॉलीएटॉमिक आयन चेक करते हैं, याद होगा, सबसे पहले पॉलीएटॉमिक आयन चेक करते हैं। इसमें पॉलीएटॉमिक आयन है कोई, ये देखो ये नाइट्रेट है, लेकिन उधर नहीं है, चेक कर लो, उधर नाइट्रेट नहीं है, वो तो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड लिखा हुआ है, चेक कर लीजिए, उधर नाइट्रेट नहीं है, है ना, उधर तो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड लिखा हुआ है, सही है, ओके। तो बच्चों अब हम क्या करें, अब हम एक काम करते हैं, पॉलीएटॉमिक नहीं है तो मेटल को चेक करो, मेटल कौन है, लेड, एक लेड यहां पर है, एक लेड यहां है, तो लेड भी बैलेंस है। अब नॉन मेटल को चेक करो बच्चों, तो नॉन मेटल को चेक करने के लिए नॉन मेटल कौन है, ऑक्सीजन भी नॉन मेटल है, नाइट्रोजन, तो पहले नाइट्रोजन चेक करो, एक नाइट्रोजन यहां है और यहां कितने नाइट्रोजन है, टू, होल ट्वाइस लगा हुआ है ना, तो यहां एन के नीचे वन मानोगे और टू को वन से मल्टीप्लाई करोगे, टू वन जा टू, समझे। तो नाइट्रोजन कितने हो गए, टू, तो इधर नाइट्रोजन करने के लिए आप क्या करोगे, कहां गया भाई, अरे हट जा भाई एक सेकेंड, हाँ इधर नाइट्रोजन टू करने के लिए आपने यहाँ टू लगाया, सही है, तो टू लगाया। अब जैसे ही उसने टू लगाया बच्चों क्या हो गया, ऑक्सीजन डिस्टर्ब हो गया, टू टू द फोर, फोर plus two six plus one seven हो गया, सही है। अब आपको याद होगा कि मैंने बोला था ऑड को इवन बना लो, तो इधर ऑक्सीजन हमेशा ऑड रहेंगे, चेक कर लो, चाहे जो कर लो, चाहे जो कर लो, इधर ऑक्सीजन हमेशा ऑड रहेंगे, टू टू द फोर प्लस, क्योंकि यहां पर एक ऑक्सीजन बैठा है तो इसको इवन बनाने के लिए यहां टू लगाओ पहले, ठीक, तब जाके इधर ऑक्सीजन इवन होंगे, चेक कर लो, two two the four, four plus two six, six plus two eight, even हो गए। लेकिन जैसे ही ऐसा किया लेड पीबी डिस्टर्ब हो गया। मैंने आपको क्लास में पढ़ा है, जिनको नहीं पता है ध्यान से सुन लीजिए, ऑक्सीजन की संख्या को इवन बनाने की कोशिश करा करो, उधर ऑड हो रहा था इसलिए इधर मैंने टू लगाया, और जैसे ही टू लगाया लेड डिस्टर्ब हो गया, तो पीबी को टू करने के लिए टू लगाओगे। जैसे ही ऐसा करोगे बच्चों, अब इसको पहले टू को छुपा लो, ये वाला टू यहां पर, तो टू वन दा टू नाइट्रोजन, लेकिन आगे भी टू मल्टीप्लाई कर रहा है तो आगे वाला टू यहां मल्टीप्लाई करेगा, और आंसर कितना आ जाएगा, फोर, यानी कि नाइट्रोजन को फोर करना पड़ेगा। तो नाइट्रोजन को फोर करने के लिए आपने यहां फोर लगा दिया, ये लीजिए नाइट्रोजन फोर हो गया। अब ऑक्सीजन चेक करो, फोर टू ज़ा एट, एट प्लस टू टेन, टेन प्लस टू ट्वेल्व, और इधर से ऑक्सीजन कितनी हो गई, इस टू को पहले छुपा लो, टू थ्री जा सिक्स, और अब ये वाले टू को मल्टीप्लाई करो, ट्वेल्व ऑक्सीजन इधर भी हो गई। आया बैलेंस हो गया, बताइए बैलेंस हो गया, जल्दी बताइए स्टूडेंट्स।
यस और नो? हो जाएगा? बोलो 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 फटाफट। ये गैस है और ये ब्राउन फ्यूम्स है, डिकम्पोजिशन है थर्मल वाला, ठीक। ऐसी कोई इसमें डिस्कशन करने की जरूरत नहीं है। आइए आगे बढ़ते हैं, ठीक, क्योंकि अभी हमें लास्ट टेन ईयर्स भी करने हैं, है ना, उसमें हमें बहुत सारे क्वेश्चन मिलेंगे, आप लोग परेशान मत होइए बिल्कुल भी, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट क्या था? गैस का कलर याद करना। अब आइए बच्चों आगे देखते हैं, सुनिए ध्यान से। एक्टिविटी 1.7 करने से पहले कुछ बात जल्दी जल्दी मैं आपको बताता हूं, कुछ बातें मैं आपको जल्दी जल्दी बताना चाहता हूं बच्चों। देखिए बच्चों जल्दी जल्दी बात सुनिए मेरी। कैटायन होता है कौन सा आयन? जिसपे होता है पॉजिटिव चार्ज, क्या मैं सही हूं? और एनायन क्या होता है? जिसपे होता है नेगेटिव चार्ज। क्या मैंने सही लिखा है? जल्दी बता दो फटाफट। सही लिखा है, कैटायन होता है पॉजिटिव चार्ज, ये छोटी क्लासेस में पढ़ा है नाइन्थ क्लास में भाई, और एनायन होता है नेगेटिव। अब देखो हम लोग क्या करने जा रहे हैं, हमारे पास एक इलेक्ट्रोलाइटिक सेल होगा। इलेक्ट्रोलाइटिक सेल क्या होता है? एक सॉल्यूशन होता है, दो इलेक्ट्रोड लगा देंगे, उसमें दो इलेक्ट्रोड होंगे। एक इलेक्ट्रोड का नाम होगा बच्चों, ठीक है, सुनिए ध्यान से, आपको अजीब सा लगेगा लेकिन आपको सुनना पड़ेगा। सुनिए बच्चों, देखिए एक होता है आपका क्या? कैथोड, सही है, और एक होता है आपका एनोड। दो इलेक्ट्रोड होते हैं, जैसा कि आप अपनी किताब में देख सकते हैं कहीं पर भी, शायद आपकी NCERT में नहीं, हाँ दिया है, ये देखिए बच्चों, एक ये इलेक्ट्रोड लगा है, एक ये लगा हुआ है, ठीक। एक का नाम होता है कैथोड और एक का नाम होता है एनोड, ठीक, बहुत बढ़िया। अब सुन लो बच्चों, जल्दी जल्दी सुन लो, अभी मैं डिटेल में नहीं जा रहा हूं, क्लास में बहुत डिटेल, यहां नहीं, यहां ट्रिक देखो आप। कैटायन पे पॉजिटिव तो कैथोड होता है नेगेटिव वाला टर्मिनल, नेगेटिव वाला टर्मिनल उल्टा होता है, ठीक, ऐसे समझो। एना एनायन पे होता था नेगेटिव तो एनोड पे होता है साइन कैसा आपका? पॉजिटिव टर्मिनल होता है। ये आया कि नहीं आया बताओ जल्दी से। इतनी बात आ गई, ठीक, इतनी बात आ गई, ठीक, सुन लो। तो आपका जो इलेक्ट्रोलाइटिक सेल यहां दिखाई पड़ रहा है, इसको इलेक्ट्रोलाइटिक सेल बोलते हैं, ठीक है ना, ओके करेक्ट, इसको इलेक्ट्रोलाइटिक सेल। और जो बात बता रहा हूँ हमेशा के लिए मत याद कर लेना, क्लास इलेवंथ में चेंज हो जाएगा। चेंज होने का मतलब है इलेक्ट्रोलाइटिक सेल जब हम पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्थ में इलेक्ट्रो केमिस्ट्री, तो बहुत सारी चीजें चेंज होगी। अभी के लिए सुनो ध्यान से, अभी गलत नहीं होगा आपका सवाल टेंथ में। सुनो इधर देखो बच्चों, कैथोड पे नेगेटिव और एनोड पे पॉजिटिव, ठीक, याद हो गया। अब सुनो बच्चों, मैं आपको ये बताना चाहता हूं, जल्दी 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 सुने। ये पानी का मॉलिक्यूल है, जल्दी से सुनना, ये पानी का मॉलिक्यूल है, ठीक। पानी के मॉलिक्यूल को हमने इसमें इलेक्ट्रिसिटी पास करवा दी, ठीक। अब इलेक्ट्रिसिटी पास कराई तो अगर आप चाहें तो आप एरो के ऊपर लिख सकते हैं इलेक्ट्रोलिसिस, ठीक है, NCERT में कहीं लिखा होगा, आप देख लीजिए, जो भी NCERT लिख रहा लिखता है आप उसको फॉलो करो। अच्छा, इन्होंने हमसे रिएक्शन ही नहीं लिखी यहाँ, बहुत बहुत बढ़िया, कोई बात नहीं, हम लोग लिख लेंगे, ठीक, हम लोग लिख लेंगे भाई। देखो देखो देखो, जल्दी जल्दी जल्दी। इलेक्ट्रिसिटी पास करवाई हमने पानी में, है ना, और इलेक्ट्रोलिसिस करी। अब सुनिएगा ध्यान से, सुनो बच्चों, पता है ये इलेक्ट्रिसिटी जो आप करा रहे, मतलब दे रहे हो, ये एनर्जी है ना, इलेक्ट्रिकल एनर्जी है, और एनर्जी क्या करेगी बताइए, एनर्जी क्या करेगी, बॉन्ड को ब्रेक करेगी, ऐसे समझ लो आप, ठीक है, आसान शब्दों में। तो भैया ये कंपाउंड डिकम्पोज हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा, इसके बॉन्ड ऑन सब ब्रेक हो जाएंगे, ठीक। अब खास बात सुनो, बड़ी इंपॉर्टेंट और बड़ी सीधी साफ बात सुनिएगा, बहुत आसान बात सुनिएगा, कोई हम इसके मैकेनिज्म में अब नहीं जा रहे हैं रिवीजन के टाइम, बहुत आराम से हमने बस सिर्फ इतना सोचा अभी अपने मन में कि आपको पानी से H प्लस आयन मिलेगा कि नहीं मिलेगा। कभी पूरी दुनिया में आपने पढ़ा है कि नहीं कभी ऐसा एसिड बेस सॉल्ट में कि पानी से H प्लस मिलेगा कि नहीं मिलेगा? बोलो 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 जल्दी से। अरे पानी से आपको दो चीजें मिलती है ना, कुछ लोग को पता ही नहीं है, जिनको नहीं पता वो लोग सुने ध्यान से कि भाई पानी आपको दो चीजें देता है, क्या क्या, H प्लस आयन भी देता है और हाइड्रोक्साइड आयन भी देता है, ठीक। इतना तो सुना है आपने, आप सिर्फ इतने पे फोकस करिए यहां पर, क्योंकि हम इसकी मैकेनिज्म में नहीं जा रहे हैं डिटेल वाले में, ठीक। आप केवल H प्लस आयन आपने लेना है यहां से, पानी ने H प्लस दिया, बहुत बढ़िया। अब मुझे आप ये बताओ कि पानी का H प्लस भाग कर किधर जाएगा, प्लस वाला किधर भाग के जाएगा, माइनस पे या प्लस पे, जल्दी बताओ। प्लस वाला भाग के किधर जाएगा, माइनस पे, वेरी गुड। यानी कि बच्चों, और H प्लस की वजह से ही हाइड्रोजन गैस मिलती है, सुन लिया, H प्लस की वजह से ही क्या मिलती है सर, हाइड्रोजन गैस मिलती है सर। कहानी खत्म हो गई बस। अब सुनो तो आंसर क्या आएगा आपका, हाइड्रोजन गैस बनेगी, ठीक। और सुनो साथ में क्या बनेगी, ऑक्सीजन गैस बनेगी, ठीक। अब आप पहचान गए हो H प्लस किधर भाग के जाएगा, कैथोड पे, यानी कि बच्चों कैथोड पे क्या मिलेगी, हाइड्रोजन गैस मिलेगी। ये बोर्ड एग्जामिनेशन का सवाल है कि जब आप वाटर की इलेक्ट्रोलिसिस करेंगे तो हाइड्रोजन गैस आपको कहां मिलती है बताइए, तो हाइड्रोजन गैस मिलती है कहां, कैथोड पे। और एनोड पे कौन सी गैस मिलती है भाई, जो बच गया वो एनोड पे मिलेगा। इसको पहचान लिया हमने और जो बच गया वो एनोड पे मिलेगा। समझ में आई बात की नहीं आई, ठीक। तो एनोड पे मिलेगा ऑक्सीजन। कैसे पहचाना, समझ में आया बात? याद करने का ट्रिक देखिए, वाटर से H प्लस मिला, H प्लस भाग के कहां जाएगा, माइनस वाले पे, क्योंकि प्लस को माइनस अट्रैक्ट करता है, प्लस को माइनस अट्रैक्ट करता है, यानी कि कैथोड पे भाग जाएगा H प्लस, और H प्लस की वजह से हाइड्रोजन गैस मिलती होगी, इसलिए हाइड्रोजन पे हमें क्या मिलेगा, कैथोड मिलेगा, सॉरी हाइड्रोजन हमें कहां मिलेगा, कैथोड पे मिलेगा, ठीक, बहुत बढ़िया। यानी कि हाइड्रोजन हमें मिलेगा नेगेटिव टर्मिनल पे सर, ठीक है, कहां मिलेगा, नेगेटिव टर्मिनल पे, ठीक। और उसके बाद हमें ऑक्सीजन कहां मिलेगा, एनोड, यानी कि पॉजिटिव टर्मिनल पे, याद रखिएगा।
पॉजिटिव टर्मिनल पे, ठीक। अब देखिए बच्चों, इस रिएक्शन को बैलेंस करिए फटाफट, आ जाइए फटाफट बैलेंस करेंगे स्टूडेंट्स, बच्चों का खेल है तो इसमें मैं कुछ नहीं बता रहा हूं, ये बैलेंस खत्म हो गई, ठीक, बैलेंस हो गई, चेक कर लेना। अब सुनिए बच्चों, बोर्ड एग्जामिनेशन का पहला सवाल सुनिए कि हाइड्रोजन कहाँ मिलती, मैंने आपको बता दिया याद करने का तरीका, कैथोड पे मिलती है या नेगेटिव टर्मिनल पे मिलती है। ऑक्सीजन कहाँ मिलती है, एनोड पे या पॉजिटिव टर्मिनल पे मिलती है। अब ध्यान से सुनिए बच्चों, ध्यान से सुनिए, वो हमसे ये पूछेगा कि कौन सी गैस का वॉल्यूम डबल होता है। देखो इसके आगे टू लिखा हुआ है, ऐसे समझो आप, और इसके आगे कुछ नहीं लिखा तो वन वन है ना। अब सुनो, कौन सी गैस का वॉल्यूम कौन से से डबल होता है, तो सुनो, हाइड्रोजन का डबल होता है किससे, ऑक्सीजन से। यार साफ साफ दिखाई पड़ रहा है, एच टू के आगे टू लिखा है। हाइड्रोजन का वॉल्यूम डबल होगा और वाटर ऑक्सीजन का कितना होगा, वन होगा। ऐसे आप सोचो, ठीक, ऐसे आप सोचो, ठीक। अब सुनना अगला सवाल, कौन सी गैस का वॉल्यूम डबल होता है जो गैस कहां मिलती है, नाम नहीं लेगा एग्जाम में, नाम नहीं पूछेगा, कौन सी गैस का वॉल्यूम डबल होता है जो कहां मिलती है, जो कैथोड पे मिलती है उसका वॉल्यूम डबल होता है और नाम होता है उसका हाइड्रोजन। सही है, सही है, बहुत बढ़िया। अब अगला सवाल सुनिए, अगला सवाल वो आपसे ये पूछेगा कि ये बताओ ऐसा क्यों होता है, ऐसा क्यों होता है, यानी कि वाटर का जो इलेक्ट्रोलिसिस आपने किया, ठीक है बच्चों, ठीक है, वाटर का जो इलेक्ट्रोलिसिस किया, ये भी एक तरीके का डीकंपोजिशन रिएक्शन है, ध्यान से सुनिए, ये भी एक तरीके का डीकंपोजिशन है, लेकिन इलेक्ट्रिकल एनर्जी की हेल्प से हमने किया है, ये भी डीकंपोजिशन है सर। इस बार डीकंपोज करने के लिए एनर्जी इलेक्ट्रिसिटी के फॉर्म में दी गई है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी दी गई है, ठीक है ना, ओके। तो अब वो आपसे ये पूछेगा कि ये बताओ ऐसा क्यों होता है, वाई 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 वाई, मैं लिख देता हूं question, why why volume collected at cathode is double of the volume of, why the volume collected at cathode, मतलब कैथोड पे जो गैस मिली है उसका वॉल्यूम एनोड पे कलेक्ट की गई गैस के वॉल्यूम का डबल क्यों होता है, वाई। तो बच्चों आप इसका आंसर क्या देंगे, आपकी मतलब तरह तरह आप इसका आंसर आपको जगह जगह, because hydrogen present in two, very good very good very good, क्योंकि अगर हम वाटर का मॉलिक्यूल देखते हैं, ये देखिए बच्चों, सुनिएगा मेरी बात को ध्यान से, बच्चों सुनिएगा मेरी बात को ध्यान से, देखिए अगर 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 पानी का ये एक मॉलिक्यूल है, ये देखिए, ठीक, ये पानी का मॉलिक्यूल है, तो भाई इसमें एक एच टू ओ, इसमें एक ऑक्सीजन होता है और दो हाइड्रोजन होते हैं, यस और नो, चेक कर लो। हाँ, because of the atoms of two hydrogen, हाँ ठीक है ठीक है, इधर देखो एक ऑक्सीजन होता है, दो हाइड्रोजन होता है, ठीक है। तो यार वॉल्यूम वाइज अगर देखोगे तो इतने वॉल्यूम में कौन कौन रहता है भाई, वाटर के एक मॉलिक्यूल वॉल्यूम को बनाने के लिए ऑक्सीजन के एक पार्ट और हाइड्रोजन का दो पार्ट होता है, हमें पता है, ठीक ठीक। तो अगर हमने कोई ऐसा प्रोसेस कराया क्या कि ये एलिमेंट्स अलग हो जाएं, सोचो, मतलब ऑक्सीजन अलग हो जाए ठीक, और हाइड्रोजन अलग हो जाए, ठीक है। शायद आप लोग सोच नहीं पा रहे हो जो मैं आपको सोचने के लिए बोल रहा हूं भाई। एक वाटर का मॉलिक्यूल पकड़ो गैशियस स्टेट में, हाँ अरे एक मॉलिक्यूल पकड़ लो वाटर का गैशियस स्टेट में। गैशियस स्टेट का मतलब बेचारा अकेला रहेगा तो गैशियस स्टेट में ही रहेगा, अकेला है तो गैशियस स्टेट में ही है। काइनेटिक एनर्जी बहुत ज्यादा है, इधर घूम रहा है। ये देखो, ये एक मॉलिक्यूल, इससे पूछा है भैया तुम्हारा वॉल्यूम कितना है, तो बोलेगा देखो मेरा वॉल्यूम इतना। मैंने कहा क्यों, तो कह रहा देखो भैया इतना वॉल्यूम ये वाले हाइड्रोजन एटम ने बनाया है, इतना ये वाले ने। मैंने कहा अच्छा, टू पार्ट्स वॉल्यूम किसने बनाया है, इस पूरे का टू पार्ट वॉल्यूम किसने बनाया है, हाइड्रोजन ने, और एक पार्ट किसने बनाया है, एक पार्ट किसने बनाया, ऑक्सीजन ने। तो जब आंसर हमें मिलेगा, मतलब ये जब ब्रेक हो जाएगा तो भाई दो पार्ट वॉल्यूम क्या मिलेगा, हाइड्रोजन का, और एक पार्ट वॉल्यूम किसका मिलेगा, ऑक्सीजन का। बात समझ में आई कि नहीं आई? सोचिए जरा, वो गैशियस स्टेट में था और ब्रेक होके गैस और गैस मिल रही है, तो इतने से वॉल्यूम को जब तोड़ दिया, हमने कहा ए हाइड्रोजन जाओ जरा, तो ये दोनों पार्ट चले जाएंगे साथ साथ, ये लीजिए, हाँ, और ये अकेला चला जाएगा। ऐसे आप समझो, जितना था एक मॉलिक्यूल से जितना था उतना ही तो मिला, तो बस इसलिए हाइड्रोजन टू पार्ट्स वो, क्योंकि वाटर में टू पार्ट हाइड्रोजन होता है और वन पार्ट ऑक्सीजन होता है, वाटर का मॉलिक्यूल ऐसे बना होता है। समझ गए? समझ में आ गया है सर? अब हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है, इस पर ज़्यादा हम टाइम नहीं, क्योंकि आप लोग लैंग्वेज अगर इसकी देख लेना, मैंने आपको भैया काम की चीज़ें बता दी हैं, ठीक। सुनो, इससे सवाल बहुत ज़्यादा आने की संभावना है, पढ़ा मैं नहीं रहा हूँ, पढ़ लेना आप सब कुछ, ठीक है बच्चों, पढ़ लेना आप सब कुछ, मैंने आपको सारे सवाल ववाल सब बता दिए। तो अब आ जाइए बच्चों आप फोटोकेमिकल डिकम्पोजिशन पे, ठीक है बच्चों। तो फोटोकेमिकल डिकम्पोजिशन में रिएक्शन बहुत आसान है भाई, मैं कुछ ऐसा खास नहीं बता रहा हूँ, बस आप जल्दी से देखो एग्जाम का क्या सवाल है। ये चाइना डिश लिया, चाइना डिश में आप चाहे सिल्वर क्लोराइड रख लो AgCl, और चाहे आप सिल्वर ब्रोमाइड रख लो, इतना तो सबको पता होगा, ध्यान से सुनिएगा बच्चों, इतना सबको पता होगा कि सिल्वर क्लोराइड का फॉर्मूला AgCl होता है, पूरी दुनिया को पता है, क्योंकि Ag पे प्लस वन होता है, Cl पे माइनस। और सिल्वर ब्रोमाइड का फॉर्मूला क्या होता है, Ag plus और Br माइनस के साथ AgBr, इसका बनेगा AgCl और इसका बनेगा AgBr। ठीक, अब सुनो, याद करने की चीज सुनिएगा जरा। AgCl का कलर होता है व्हाइट, AgBr का कलर होता है पेल येलो, ठीक ठीक, समझे ये। तो अब सुनो, हमने सिल्वर क्लोराइड को रखा और ये सॉलिड होता है, सनलाइट के प्रेजेंस में सनलाइट की हेल्प से डिकम्पोज हो जाएगा, कहानी खत्म। सिल्वर बाहर निकल गया, सिल्वर एक मेटल है, मेटल हमेशा एटॉमिक फॉर्म में रहता है, सब लोग को पता है। मेटल हमेशा कैसे रहता है बताइए एटॉमिक फॉर्म में? अरे भैया सुन लो, कोई भी मेटल ऐसा नहीं रहेगा कभी भी। सोडियम का फॉर्मूला Na होता है एटॉमिक फॉर्म में, कभी भी Na2 आप नहीं देखोगे।
सिल्वर का फॉर्मूला ऐसा है, Ag2 आप नहीं देखोगे, तो यहां मेटल निकला है तो केवल मेटल का एटम लिखेंगे हम, ठीक। और क्लोरीन नॉन मेटल है, नॉन मेटल रहते हैं अपने मॉलिक्यूलर फॉर्म में, तो ये लीजिए क्लोरीन की गैस निकल गई, बैलेंस मेरे ख्याल से आप कर लोगे, ये सॉलिड है, ये सॉलिड है, ये गैस है, ठीक। पहले ये क्या था, पहले ये क्या था, पहले ये था व्हाइट कलर का, AgCl था व्हाइट कलर का, अब क्या बन गया, ग्रेइश व्हाइट बन गया। क्योंकि आप जब यहां पढ़ोगे तो आपको बोलता है आपने क्या चेंजेस देखे, तो व्हाइट सिल्वर किसमें कवर, किसमें कन्वर्ट हो गया, ग्रे कलर में, व्हाइट ग्रे में, व्हाइट ग्रे में, क्योंकि व्हाइट कलर का सिल्वर क्लोराइड था और ग्रेइश कलर का क्या था, सिल्वर। क्या इंपॉर्टेंट है सर, कलर इंपॉर्टेंट है, मुझे तो पता है रिएक्शन बहुत आसान है, आप कर लोगे। कलर इंपॉर्टेंट है भाई, कलर इंपॉर्टेंट है, याद करो, ठीक। सिल्वर क्लोराइड क्या है, व्हाइट है, और सिल्वर बनेगा तो वो ग्रेइश व्हाइट होता है या ग्रे कलर का होता है, ठीक। ये हो गया डीकम्पोजिशन रिएक्शन है। दूसरी वाली भी ऐसे ही, ये देखिए इधर आइए, इसका कलर क्या है, पेल येलो, पेल येलो, ये पेल येलो है और थोड़ा सा येलोइश टाइप में होगा, ठीक। ये पेल येलो है और फिर से ग्रेइश बन जाएगा यहाँ पर कलर, समझ गए क्यों, क्योंकि सिल्वर बन गया और ब्रोमीन बाहर हो जाएगा। जैसे Cl2 गैस होती है क्लोरीन, वैसे Br2 गैस होती है ब्रोमीन, ठीक है। और खास बात क्या है, इसमें मुझे ज़्यादा टाइम नहीं देना चाहिए। सबसे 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 इंपॉर्टेंट पार्ट ये है भैया कि ये जो दोनों रिएक्शंस हैं, इन रिएक्शंस का यूज़ कहाँ होता होगा बताइए, ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफ में, सबसे इंपॉर्टेंट यही है। तो बताइए, क्वेश्चन सुनिए एग्जाम में ध्यान से, black and white photograph, photography में, ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी में कौन सी रिएक्शंस का इस्तेमाल किया जाता है बच्चों, सुनिए ध्यान से, ऑप्शन दे रहा हूं। ऑप्शन है थर्मल डिकम्पोजिशन, ठीक, ऑप्शन ए। ऑप्शन बी है फोटोकेमिकल डिकम्पोजिशन। बताइए ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी में ऑप्शन ए या ऑप्शन बी, बताइए। Yes, photochemical decomposition, option B is the correct option, ठीक, बहुत बढ़िया। अब सुनो आगे बढ़ते हैं, और कोई खास बात अगर कर रहा हो तो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक। हाँ हाँ हाँ, अब अब अगला बच्चों सवाल सुनोगे आप लोग, सवाल सुनोगे, सुनो बच्चों, क्वेश्चन सवाल सुनिएगा ध्यान से। क्वेश्चन उसने पूछा आपसे एग्जाम में कि, क्वेश्चन पूछा उसने आपसे एग्जाम में, ध्यान सुनना बच्चों, चाहे आप थर्मल डिकम्पोजिशन करिए, क्वेश्चन सुनिएगा, ठीक, चाहे आप फोटोकेमिकल डिकम्पोजिशन करिए, अरे समझ जाना भाई, क्वेश्चन है बच्चों एग्जाम का, है ना, चाहे आप थर्मल डिकम्पोजिशन करिए, चाहे फोटोकेमिकल डिकम्पोजिशन करिए, चाहे आप इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प से इलेक्ट्रोलिसिस करिए वाटर का, इलेक्ट्रोलिसिस मतलब वाटर की हेल्प से ब्रेक करना, डिकम्पोजिशन करना, किसका? वाटर का, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन बनेगा, ठीक। बच्चों ये किसके एग्जाम्पल हैं? उसने एग्जाम में सवाल पूछा। पहला ऑप्शन एंडोथर्मिक, एंडोथर्मिक, ठीक, और दूसरा एग्जाम्पल एक्सोथर्मिक। बताइए, बोलो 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 बोलो, कि, कौन सा है, किसमें करोगे? एंडो, एंडो, एंडो। क्यों है एंडो बताओ? क्योंकि यहां पर क्या होगा, यहां पर क्या होगा, एनर्जी एब्जॉर्ब होगी। क्या होगा यहां पर? एनर्जी एब्जॉर्ब होगी, ठीक। जब भी एनर्जी एब्जॉर्ब होती है, देखो ये वाली कराओगे तो हीट के फॉर्म में एब्जॉर्ब, ये वाली करा रहे हो तो सनलाइट की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स एब्जॉर्ब हो रही है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में एनर्जी होती है आपको पता है, और इलेक्ट्रिसिटी तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी, अरे चलते हुए इलेक्ट्रॉन के पास इलेक्ट्रिकल एनर्जी होती है, मैंने इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर में पढ़ाया हुआ है, ठीक। तो ये हो गया, करेक्ट, बहुत बढ़िया। अब आगे बढ़ जाओ भाई, तो ये किस पे टिक लगाओगे बताओ? एंडो है, एंडो, क्योंकि एनर्जी एब्जॉर्ब हो रही है, ठीक, हीट के फॉर्म में, लाइट के फॉर्म में, इलेक्ट्रिसिटी के फॉर्म में। सुनिए ध्यान से और बहुत ध्यान से सुनिए, ये जो सवाल है भैया टेम्परेचर वाला है ना, और ऐसा एग्जाम्पलर में भी दिया हुआ है, वेरी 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 और वेरी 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 और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये ऑप्शनल में आपको बना के देता है, जितने भी टेम्परेचर वाले सवाल हैं वो आप जरूर तैयार कर लें। एग्जाम्पलर में भी ऑप्शनल में एक ऐसा सवाल दिया हुआ है, ऑप्शनल का मतलब है एमसीक्यू टाइप में, ठीक है। क्वेश्चन देखो बच्चों ध्यान से देखिए, कह रहा है कि आ, हाँ, कह रहा है कि 2 ग्राम ऑफ बेरियम हाइड्रोक्साइड ले लो टेस्ट ट्यूब में, ठीक है ना। तो बेरियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला क्या होता है? बेरियम पे होता है 2 प्लस चार्ज, बेरियम होता है भैया जैसे मैग्नीशियम एम जी टू प्लस होता है वैसे बेरियम बी ए टू प्लस होता है, ठीक। और हाइड्रोक्साइड आप लोग को याद है, ठीक, ओ एच माइनस, ठीक है बच्चों। तो आंसर क्या आएगा इसका? इसका 2 इधर जाएगा, 1 इधर आएगा, तो आंसर बनेगा B A O H whole twice, ठीक। बेरियम हाइड्रोक्साइड ले लिया। और एक बात मैं आपको ये बताना चाहता हूं, अच्छा क्या मिला रहा है इसमें? अमोनियम क्लोराइड। सुन लो, मैं आपको पता है क्या बताना चाहता हूं, मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि ये थोड़ा सा एक्वस भी रहता है, ठीक है। बेरियम हाइड्रोक्साइड का पानी के साथ सॉल्यूशन बनाते हैं। अरे भाई समझ लो यार, थोड़ा पानी भी तो डालोगे भाई, हम मीडियम कौन सा लोगे, रिएक्शन कहाँ कराओगे, ठीक। तो ये एक्वस होता है, आपकी जानकारी के लिए बता दिया मैंने, ठीक। और सुनिए, कह रहा है कि अमोनियम क्लोराइड ले लो, मैंने कहा ठीक है भाई ले लेते हैं, ठीक। तो अमोनियम क्लोराइड होता है एन एच फोर प्लस, ये हो गया अमोनियम, और सी एल माइनस होता है क्लोराइड। तो आंसर क्या आएगा अमोनियम क्लोराइड का? एन एच फोर सी एल, क्योंकि plus one minus one cancel हो जाएगा, ठीक। तो आंसर क्या आएगा इसका, ठीक ये। अब उसने कहा कि भैया रिएक्शन कराओ, अच्छा एक्वस है, है ना, पानी तो है ये, टेंशन मत लेना, ठीक। अब मेरी बात ध्यान से सुनिए बच्चों, जब आप रिएक्शन कराओगे तो देखते हैं होता क्या है। आयन एक्सचेंज कर दीजिए, ठीक है। यहां से आपको मिलेगा क्या, बी ए टू प्लस और ओ एच माइनस, और यहां से बच्चों आपको क्या मिलेगा, अमोनियम आयन, ठीक।
और Cl माइनस। आयन एक्सचेंज करा दीजिए, आयन एक्सचेंज करा दीजिए, इसका कैटायन उसके एनायन से और बच्चों इसका कैटायन उसके एनायन से, मतलब इसका कैटायन इसके, मतलब इसका एनायन इसके कैटायन से, ठीक। तो बच्चों तैयार करिए product B A two plus C A C L minus, तो बी ए के ऊपर टू प्लस और सी एल माइनस, टू इधर जाएगा वन इधर आएगा, वन तो लिखेंगे नहीं, तो B A C L two होता है बच्चों, नाम है इसका बेरियम क्लोराइड, ठीक है ना, नाम है इसका क्या, बेरियम क्लोराइड, ठीक है स्टूडेंट्स। तो यहां बना आपके पास क्या, बेरियम क्लोराइड BaCl2, ठीक। और साथ में क्या बनेगा बच्चों यहाँ पर, साथ में क्या बनेगा यहाँ पर चेक कर लीजिए, हम्म साथ में यहाँ क्या बनेगा बच्चों, कहाँ गया, कहाँ गया भाई, yes N H four O H ammonium hydroxide, ठीक, समझ गए। तो साथ में क्या बनेगा, अमोनियम हाइड्रोक्साइड, सही है, ठीक, अमोनियम हाइड्रोक्साइड। यदि आप चाहें तो बैलेंस कर सकते हैं, डबल डिस्प्लेसमेंट का एग्जांपल है, आयन एक्सचेंज होता है, डबल डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, ठीक है ना। अच्छा, यदि आप बैलेंस करना चाहें तो कर लीजिए। यहाँ OH का होल ट्वाइस है, हाइड्रोक्साइड कितने हैं, टू, हाइड्रोक्साइड पॉलीटॉमिक है, यहाँ भी हाइड्रोक्साइड है। यदि आप चाहें तो ब्रैकेट भी लगा सकते हैं। तो OH को टू करने के लिए आगे टू लगा दिया, इससे अमोनियम डिस्टर्ब हो गया, तो अमोनियम को हमने टू लगा दिया, तो Cl डिस्टर्ब हो गया, तो Cl two barium one barium one हो गया बैलेंस। अब यहां से आप चाहो तो ब्रैकेट हटा सकते हो, ठीक, यहां से आप चाहो तो ब्रैकेट हटा सकते हो, ठीक है ना, करेक्ट, ओके। हाँ, अब ध्यान से सुनिए, खास बात, खास बात यह है कि उसने आपसे यह पूछा touch the bottom test tube, ठीक है, जिस टेस्ट ट्यूब में आपने ये ये डाला उसको टच करो ऐसे करके। अब टच तो आपने कभी किया नहीं एग्जाम में, ठीक है, एग्जाम कह रहा हूं सॉरी, लेबोरेटरी में, तो इसको याद कर लीजिए। ये रिएक्शन कौन सी रिएक्शन है, ध्यान से सुनिएगा बच्चों। What do you feel in this, is in is this exothermic endothermic, बताइए किसी को पता है? हाँ, एक बच्चे को याद है, एंडोथर्मिक है ये। सुनो ध्यान से, अब खास बात, इसको जब आप ऐसे टच करोगे तो आपको कूल लगता है, ठंडा लगता है। क्यों? क्योंकि इस रिएक्शन को होने के लिए एनर्जी की जरूरत होती है। फिर से सुनो, इस एनर्जी, ये अपने आप नहीं होती रिएक्शन, इसको एनर्जी की जरूरत होती है। तो ये एनर्जी कहां से लेती है? टेस्ट ट्यूब की दीवारों से। टेस्ट ट्यूब की जो ग्लास से बनी हुई दीवारें हैं ना, उससे एनर्जी खींच लेती है। सुनो ध्यान से फिर से, देखो भैया, अभी टेस्ट ट्यूब रखी हुई थी ऐसे, ठीक, और ये टेस्ट ट्यूब की वॉल्स हैं। जैसे ही टेस्ट ट्यूब की वॉल्स में क्या है, ग्लास के मॉलिक्यूल्स हैं। अरे यार, ग्लास के मॉलिक्यूल्स हैं, ग्लास के एटम्स हैं, ठीक। तो इन लोगों ने बोला, इसने इसने रिएक्टेंट ने कहा भैया हमें एनर्जी चाहिए। अब एनर्जी तो कहीं से मिल नहीं रही, तो वो क्या करेगा, ग्लास की वॉल से एनर्जी खींच लेगा एटम से, ग्लास के जो एटम्स हैं, और वो एटम ठंडे पड़ जाएंगे। ठंडे पड़ने का मतलब उनकी एनर्जी कम हो जाएगी ना।
तो जब तुम टच करोगे ग्लास को तो तुम्हें ठंडा लगेगा, क्योंकि ग्लास के जो मॉलिक्यूल्स उसकी एनर्जी जा चुकी इस रिएक्शन को कराने में, ठीक। तो अब बताइए कैसा प्रोसेस है? एंडोथर्मिक है, क्योंकि इसने एनर्जी एब्जॉर्ब करी है ग्लास वॉल से, तो एंडोथर्मिक प्रोसेस है। कैसा प्रोसेस है ये याद करना था तुम्हें, एंडोथर्मिक है। आगे बढ़ जाओ, ठीक, आगे बढ़ जाओ, ये भी खेल खत्म, आगे बढ़ो फटाफट, ये भी खेल खत्म, आगे बढ़ो, चलो आगे आ जाओ। देखो बच्चों अब वो हमें पढ़ाने जा रहा है क्या, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, ठीक है बच्चों। तो अब आपको पता है इसमें कोई नई चीज नहीं है, देख लीजिए बच्चों, ये आप लोगों ने सबने पढ़ा हुआ है मेरे ख्याल से, ठीक। यहाँ पे देखिए एक प्रैक्टिकल ये लोग करा रहे हैं यहाँ पर, ठीक। इस एक्टिविटी को आप लोग खुद से पढ़ सकते हैं, कोई बहुत बड़ी बात है नहीं। यहाँ पे देखिए ये हमने कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन लिया, ठीक, और कहाँ गया कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन ग्रीन कलर का होता है, और हमने इसमें क्या किया, आयरन नेल डिप कर दी, है ना। इसमें आयरन नेल ऐसे करके डिप करोगे तो धीरे धीरे कॉपर सल्फेट का कलर चला जाएगा, धीरे धीरे कॉपर सल्फेट का कलर चला जाएगा, ठीक है स्टूडेंट्स, ब्लू कलर चला जाएगा। क्यों चला जाएगा? क्योंकि अब क्या होगा, आयरन किसको डिस्प्लेस कर देगा, कॉपर को यहां से, और फेरस सल्फेट बना देगा। तो धीरे धीरे कलर कैसा हो जाएगा, ग्रीन। और ये कॉपर किस पे डिपॉजिट हो जाता है बताइए, ये कॉपर किस पे डिपॉजिट हो जाता है जाके आयरन नेल पे, तो आयरन नेल कैसी हो जाएगी, ब्राउन, ठीक, कॉपर की वजह से। बच्चों क्या इस रिएक्शन में भी कोई समस्या है किसी को बताइए, Revision टाइम चल रहा है, जल्दी मुझे बता दें प्लीज। कॉपर सॉरी आयरन ने कॉपर को डिस्प्लेस कर दिया, आयरन ने कॉपर को यहां से डिस्प्लेस कर दिया, क्या इसमें कोई समस्या है? बोलो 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 फटाफट, तो मैं नेक्स्ट पे मूव करूंगा। एक बच्चा कह रहा है कि एनोड और कैथोड कहां है यहां पर, यहां पर एनोड कैथोड नहीं, यहां हमने कोई इलेक्ट्रोलाइटिक सेल और बैटरी यूज नहीं करी है, ठीक। यहां कोई एनोड कैथोड नहीं, हमने कोई बैटरी और सेल यूज नहीं किया हुआ है, प्लस माइनस कोई इलेक्ट्रोड नहीं है, टेंशन मत लो आप, ठीक, ये है ना, बात समझ रहे हो? हाँ। अब बच्चों क्या इसमें, क्योंकि अभी हमें बहुत सारा Revision करना है यार, क्यों टेंशन ले रहे हो आप इतना, ठीक। अच्छा खास बात है बच्चों यहाँ कलर की, क्या आप कलर पहचान सकते हैं बताइए? हाँ पहले क्या था ब्लू, अब क्या हो जाएगा, फेरस सल्फेट के एक्वा सॉल्यूशन की वजह से ग्रीन हो जाएगा, समझे, ठीक। और ये वाला जो कॉपर निकल रहा है, ये कॉपर क्या करेगा, जाके आयरन नेल पे डिपॉजिट हो जाएगा, खत्म, ठीक, ओके, ठीक है। तो ये अब मैं मैकेनिज्म यहाँ नहीं बता रहा हूं, मैंने सब क्लास में बताई मैकेनिज्म। अगला आ जाइए डिस्प्लेसमेंट, जिंक को कॉपर सल्फेट। अच्छा बच्चों ये रिएक्शन को आप लोग कहां से रिवाइज कर सकते हो, मेटल रिएक्टिविटी सीरीज में, याद है जो मेटल ऊपर आते थे वो ज्यादा रिएक्टिव होते थे, याद है, ठीक है। अब देखो एक बच्चा कह रहा है colour of anhydrous copper sulphate is also blue. सुनो ये बड़ी लंबी कहानी है बेटा, ये एनहाइड्रस नहीं एक्वास है, चेक कर लो, सब नाइन्थ क्लास की चीजें। इधर देखिए जरा, ये कॉपर सल्फेट जब होता है C U S O four dot five S two O, तो ये क्या होता है, क्रिस्टल्स होते हैं, ये सॉलिड क्रिस्टल्स होते हैं, इसका कलर होता है ब्लू। सुन लो, गर्म करोगे, ये डेल्टा का मतलब हीट कर दिया, गर्म करोगे, ठीक, तो इसका पानी उड़ जाता है पहले, यानी कि सी यू एस ओ फोर, अब ये सॉलिड हो गया, अब ये व्हाइट कलर होता है, ये एनहाइड्रस है, ये एनहाइड्रस है, कैसा है ये? एनहाइड्रस है। अब ये व्हाइट कलर अगर वापस पानी में डाल दोगे तो पानी के साथ ये एक्वस सॉल्यूशन बनाएगा, तब हम लिखेंगे कॉपर सल्फेट एक्वस, ये भी ब्लू हो जाएगा, ये भी ब्लू हो जाएगा, ये भी ब्लू हो जाएगा। आया कि नहीं आया बताइए, आया कि नहीं आया बताइए, कोई डाउट है? वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन दोबारा आ जाएगा, कैसे आ जाएगा वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन बताइए? अब हमने इतना ज्यादा पानी डाल दिया है, इतना ज्यादा पानी डाल दिया है कि क्रिस्टल बने ही नहीं, सॉल्यूशन बन गया। भाई जब आप यहां से यहां जा रहे हो तो पहले आपने इसमें पानी जब डाला तो वो, वो भाई पानी इतना डाल दिया तुमने उसको मौका ही नहीं दिया क्रिस्टल बनने का। क्रिस्टल जब बनता है तो वो लिमिटेड फाइव मॉलिक्यूल लेता है ना, अब तो इतना पानी डाल दिया सॉल्यूशन तैयार हो गया। जैसे ये लीजिए ब्लू कलर का, समझे, ठीक। और ब्लू सॉल्यूशन भी ब्लू कलर का होता है एक्वस, ये भी याद रखिएगा, क्रिस्टल भी ब्लू कलर के, सॉल्यूशन भी, बस एनहाइड्रस फॉर्म जो होता है ये वाला, ये व्हाइट होता है, समझे, ठीक। हाँ बहरहाल अब हम यहाँ आते हैं। हाँ तो बच्चों यहां पर देखिए जरा, हाँ बच्चों यहां देखिए जिंक कॉपर से ज्यादा रिएक्टिव है, कॉपर को डिस्प्लेस कर देगा तो जिंक सल्फेट बनेगा एक्वा सॉल्यूशन, जिंक सल्फेट का एक्वा सॉल्यूशन बन जाएगा, कॉपर हो गई बाहर, ठीक है। लेड कॉपर से ज्यादा रिएक्टिव है तो लेड क्या करेगा, कॉपर क्लोराइड में से किसको बाहर कर देगा, कॉपर को, तो PbCl2 बन जाएगा, यानी कि लेड क्लोराइड बन जाएगा। तो ये सब डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन के एग्जांपल हैं। कोई डाउट है बच्चों इसमें बताइए? मोर रिएक्टिव एलिमेंट जो होगा वो लेस को डिस्प्लेस कर देगा, ये आपने मेटल नॉन मेटल में भी देखा होगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आगे आ जाओ जरा बच्चों, अब जल्दी से आ जाओ जरा, सुनो बच्चों, एक आप यहां पर आइए, वो डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन आपको करवाना चाहता है। डेफिनेशन, डबल डिस्प्लेसमेंट में क्या होता था बताओ? डबल डिस्प्लेसमेंट में क्या होता था? एक्सचेंज ऑफ आयन। कई बार मैंने आपको बताया exchange of ion between reactant and product, okay, between the reactants, okay एक मिनट, बिटवीन द रिएक्टेंट बोल दिया ना उसने भाई, ठीक है करवा देंगे, बिटवीन द रिएक्टेंट करवा देंगे यार, क्या दिक्कत है। देखो उसने क्या बोला, such a reaction in which there is an exchange of ions between the reactants are called, है ना। अब ये बात ये क्यों लिख रहे हैं थोड़ा मैं आपको एक बार बता देता हूँ, है ना, तो आपको अच्छा लगेगा। इधर देखो बच्चों, कह रहे हैं कि आप सोडियम सल्फेट ले लो एक्वा सॉल्यूशन Na2SO4 और BaCl2 ले लो बेरियम क्लोराइड, रिएक्शन करा दो, ठीक। देखो हाँ देखो सोडियम सल्फेट का फॉर्मूला कैसे बनेगा, Na पे प्लस होता है और सल्फेट याद होना चाहिए SO4 टू माइनस होता है, इसका वन इधर आएगा टू इधर आएगा, तो आंसर क्या आ जाएगा Na2SO4 sodium sulphate. Barium chloride कैसे बनेगा, Ba के ऊपर टू प्लस और Cl के ऊपर माइनस, ठीक, तो टू इधर जाएगा वन इधर आएगा तो BaCl2।
ठीक, अब रिएक्शन करा दीजिए, तो ये आपको क्या क्या देगा बताओ, ये आपको देगा Na प्लस और SO4 टू माइनस, ठीक, और BaCl2 क्या देगा आपको, Ba2 प्लस और Cl माइनस, ठीक है बच्चों। अब आयन का एक्सचेंज करा दो, इसका कैटायन इसके एनायन से, देखो रिएक्टेंट साइड में, ये रिएक्टेंट साइड में आयन एक्सचेंज हो रहा है कैटायन एनायन के साथ, और इसका इसका कैटायन इसके, इसका एनायन इसके कैटायन के साथ, तो आंसर क्या आएगा, NaCl और साथ में क्या बनेगा BaSO4, क्योंकि Ba के ऊपर टू प्लस है और SO4 के ऊपर टू माइनस, टू से टू कटेगा BaSO4 आ जाएगा, चेक कर लो, कोई डाउट है। और ये जो BaSO4 का है व्हाइट पीपीटी होता है, बेरियम सल्फेट क्या होता है, सॉलिड है यहाँ, व्हाइट पीपीटी, व्हाइट प्रेसिपिटेट है, कोई डाउट है बताइए। बेरियम सल्फेट क्या है, व्हाइट पीपीटी, बोलो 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 बोलो, सही है, हो जाएगा। तो डबल डिस्प्लेसमेंट की क्या उसने लिखी बताइए, डेफिनेशन क्या लिखी उसने कि रिएक्टेंट साइड में क्या होगा, आयन एक्सचेंज, ये रिएक्टेंट साइड है इधर आयन एक्सचेंज, आयन एक्सचेंज, ठीक। इसका कैटायन इसके एनायन से और इसका एनायन इसके कैटायन से जुड़ जाता है, खत्म। अब देखो इधर आओ, अब सुनो, तो ये डबल डिस्प्लेसमेंट का एग्जांपल है, ठीक है। क्यों डबल, क्योंकि ऐसा लग रहा है देखने से कि सोडियम बेरियम की जगह लग गया तो NaCl बना दिया, और बेरियम सोडियम की जगह लग गया तो BaSO4 लगा दी, बना दिया, ठीक, सही है, ओके। बैलेंस कर लोगे, ठीक। बैलेंस करने में क्या है यहाँ पर, Na2SO4 plus BaCl2 gives BaSO4 और प्लस NaCl, ठीक। तो यहाँ पे पॉलीएटॉमिक आयन सल्फेट है वन और यहाँ पर भी वन। अब मेटल को पकड़ेंगे और मेटल में भी बेस्ट मेटल कौन है मेरा, बेरियम भी हालांकि मेटल है, बट उससे अच्छा मेटल कौन है, सोडियम। सोडियम के नीचे टू लिखा है तो टू लगा देंगे, बैलेंस हो गई, चेक कर लो जाके, खत्म, ठीक, बैलेंस हो गई, ठीक है। Sir barium sulphate white colour का प्रेसिपिटेट है, हाँ हाँ हाँ, यही तो सबसे इंपॉर्टेंट है भाई, अरे यही तो सबसे इंपॉर्टेंट है भैया, यही तो सबसे इंपॉर्टेंट है यार, ये व्हाइट पीपीटी है यहाँ, बेरियम सल्फेट व्हाइट, यही तो सबसे इंपॉर्टेंट पढ़ना है यार, ठीक, यही सबसे इंपॉर्टेंट पढ़ना है, ठीक, बेरियम सल्फेट व्हाइट पीपीटी। तो बच्चों क्या बताइए, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या प्रेसिपिटेशन रिएक्शंस होती हैं? यस। डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या प्रेसिपिटेशन रिएक्शन होती है? हाँ, क्योंकि डबल डिस्प्लेसमेंट में जब आयन एक्सचेंज होता है तो 99% चांसेस है कि एक पीपीटी बनेगा ही बनेगा, ठीक, ओके। और सुनो, और सुनो, सुनो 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 ध्यान से, ये तो हो ही गया आपका। आप ये सुनो, एक्टिविटी 1.2 में नहीं पढ़ा रहा हूं सर, लेड आयोडाइड याद है बच्चों, लेड आयोडाइड एंड पोटेशियम याद है, एक्टिविटी 1.2 पढ़ना, ठीक, एक्टिविटी 1.2 पढ़ना और जाके देखना। एक बच्चा कह रहा है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, भाई न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन कहां से आ गई भाई, एसिड बेस के बीच में होगी ना वो तो। हाँ ये मैं मानता हूं कि कुछ कुछ एसिडिक कैरेक्टरिस्टिक क्या पता यहाँ हो वहां हो, वो सब बात की बात है। ये सब एसिड बेस रिएक्शन जब होती है, है ना, स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस के साथ रिएक्शन करता है तब न्यूट्रलाइजेशन होता है, ठीक। अरे एक बच्चा क्या कह रहा है, इसकी भी सुन लो यार, ले लेते हैं, है ना। एक बच्चा क्या कह रहा है, इसकी भी सुन लो भाई, ठीक। एक बच्चे ने बोला, ये सुनो ध्यान से क्या कह रहा है, कह रहा है कि सर एक काम करो, सर आप एस टू एस ओ फोर ले लो, मैंने कहा ठीक, ठीक, और सर एन ए ओ एच ले लो, मैंने कहा ठीक, ठीक। कह रहा सर करा दो रिएक्शन, मैंने कहा ठीक, है ना। अब देखो जरा ध्यान से, यहाँ पर क्या होगा बताइए। हाँ ये सही कह रहा है, यहाँ से आयन तुम्हें क्या क्या मिलेंगे बताओ, N A plus O H minus, ठीक, और यहाँ से क्या मिलेगा, H plus S O four two minus, फिर से आयन एक्सचेंज हो रहा है, ये एसिड है, ठीक, और ये क्या है, बेस है, ठीक। तो बच्चा कह रहा है क्या डबल डिस्प्लेसमेंट का एग्जाम्पल है, हाँ है, लो आयन एक्सचेंज करा दो, H प्लस जाएगा ओ, अरे भाई H प्लस जाएगा ओ एच माइनस के साथ तो एच टू ओ बनेगा, सही है ना, वाटर बना और सॉल्ट बन जाएगा, इसका एनायन इसके कैटायन के साथ, सही है, N A two S O four बन जाएगा, अब सही है, बैलेंस बैलेंस कर लेना, ठीक। तो ये न्यूट्रलाइजेशन है, यही कह रहे थे, ये न्यूट्रलाइजेशन है, यही कह रहे थे, हाँ। It is the double displacement but precipitation reaction in both PPT and neutralization, is both PPT and neutralization, मतलब क्या कहना चाहते हो बताओ। हाँ प्रेसिपिटेट बनेगा जहां पे, सुन लीजिए ध्यान से, जहां पे प्रेसिपिटेट बनेगा, जहां पे प्रेसिपिटेट बनेगा, ठीक है, वो क्या आपका डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, और न्यूट्रलाइजेशन वाली भी डबल डिस्प्लेसमेंट का टच दे रही है, यानी कि न्यूट्रलाइजेशन भी अगर कहीं हो रहा हो और अगर आपको डबल डिस्प्लेसमेंट के लिए पूछे वो, तो आप उसको बोल सकते हो हाँ हो रहा है, ठीक है ना, ओके, ठीक। वैसे इतना वैसा क्वेश्चन नहीं आएगा परेशान करने वाला, आप परेशान ना हो। अब बच्चे ने पूछा तो मैंने बता दिया। अब सुनो इधर आओ, अभी हम आपको दिखाएंगे ना लास्ट टेन ईयर में क्या पूछा हुआ है, उसकी सीरीज लास्ट टेन ईयर की जब चलेगी। इधर देखो, अब सुनो खास बात भैया, सबसे इंपॉर्टेंट सुन लो, अरे अरे आ जाओ आ जाओ, सुनो, यही आएगा एग्जाम में, पढ़ाते टाइम बताया था, आज फिर बता रहा हूं, यही वाली रिएक्शन पूछेगा घुमा घुमा के, ठीक। अब इस रिएक्शन को अभी हम अच्छी तरीके से देख लेंगे। अच्छा अच्छा, एक बच्चा देखो ये रिएक्शन भी करवा रहा है, इनकी भी देख लो भाई, डबल डिस्प्लेसमेंट एक बच्चा करवा रहा है, देख लो सब लोग ये डिस्कस करना चाहते हैं बच्चे। देखिए इन्होंने लिया बेरियम हाइड्रोक्साइड, एक बेस है ये barium hydroxide B A O H whole twice, ठीक, और साथ में क्या ले रहे हैं ये, ये ले रहे हैं एस टू एस ओ फोर, सही है, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो यहां से इनको क्या मिल रहा है बताइए बच्चों, यहां से आपको कैटायन एनायन क्या मिल जाएगा यहां से, ठीक, तो इनको मिल रहा है यहां से बी ए टू प्लस और हाइड्रोक्साइड में ओ एच माइनस, यहां से मिलेगा एच प्लस और एस ओ फोर टू माइनस, सही है ना, समझ जाना, ठीक। तो यहां से इन्होंने इसको जोड़ दिया इसके साथ, तो बी एस ओ फोर बन गया, सही है। ये लीजिए बी ए एस ओ फोर बन गया, यानी कि पीपीटी बन गया, बिल्कुल सही है, व्हाइट पीपीटी हो गया ना, बेरियम सल्फेट, सही है। तो और साथ में इनको क्या मिला बताइए, H plus O H minus, तो क्या मिला एस टू ओ, सही है। तो बच्चों ये एसिड बेस भी है, है ना, बी ए टू, हाँ B S F four, yes. सुनो सही बात है, बच्चा कह रहा है कि देखो सर ये न्यूट्रलाइजेशन भी है, सही है यार, ठीक है, मान गए, मान गए भाई, मान गए। ये बेस है, ये एसिड है, क्या हो गया बताओ, क्या हुआ? सॉल्ट वाटर बना, तो न्यूट्रलाइजेशन भी है और आयन एक्सचेंज भी हो रहा है, तो ठीक है, यानी कि जो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होगी और जो पीपीटी यहां पर बनेगा तो डबल डिस्प्लेसमेंट का एग्जांपल है। All neutralisation reaction double displacement reaction, हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब देखो जरा इधर आओ, अब मैं एक बात जल्दी जल्दी बताना चाहता हूं कि आप लोग याद करोगे, क्या आप लोग याद करोगे? ध्यान से सुनना, फिर से मैं आपको एक बार रिवाइज कराना चाहता हूं, ध्यान दें बच्चों। देखो जल्दी से देखो बच्चों, देखिए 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 जल्दी से ऑक्सीडेशन नंबर निकालना सीख लीजिए, ऑक्सीडेशन नंबर निकालना सीख लीजिए। अब क्लास टेंथ में क्यों बता रहा हूं, ये इमरजेंसी के लिए, जब कोई सवाल ना बने तो ये वाले स्टाइल से बना देंगे। जल्दी से देखो ऑक्सीडेशन नंबर कैसे निकालेंगे। ऑक्सीडेशन नंबर का कुछ मतलब नहीं होता है, इसका मतलब चार्ज होता है, बस इतना याद रखना, चार्ज निकालना है, ठीक, ओके। अब सुनो बच्चों, पहले आप ये समझ लो कि एक नंबर लाइन बना लो ऐसे, ठीक, और यहां आप जीरो लिख लो। जो पुराने बच्चे उनको पता है, बस ऐसे एक बार मैं रिवाइज करा रहा हूं। यहां जीरो लिखा हमने, यहां प्लस वन लिखा, यहां प्लस टू लिखा, यहां प्लस थ्री लिखा, ठीक, यहां माइनस वन लिखा, यहां माइनस टू लिखा, यहां माइनस फोर लिखा, ठीक। अब बताना बच्चों, अगर हम जीरो से कहां मूव कर रहे हैं, प्लस टू पे, तो बताओ नंबर बढ़ रहा है कि घट रहा है? नंबर बढ़ रहा है। अरे जीरो से प्लस इधर जा रहे हो तो बढ़ता है, याद रखना। कभी भी अगर आप इस डायरेक्शन में इंक्रीज करोगे तो क्या होगा, ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ता है, यानी कि ऑक्सीडेशन होगा, याद रखना, ठीक। और अगर आप इस नंबर लाइन पे इधर जाओगे, इधर से इधर आओगे तो क्या होगा, रिडक्शन होगा। अब मैं आपसे क्वेश्चन करने जा रहा हूं, आप मुझे आंसर बताना, ठीक। इधर से इधर आओगे तो क्या होगा, रिडक्शन होगा। अब आपसे मैं क्वेश्चन पूछने जा रहा हूं, आप मुझे आंसर बताइएगा, ठीक। देखते हैं क्या बताओगे बच्चों। कोई ए नाम का एलिमेंट था, अरे भाई मेरी बात ध्यान से सुन लो, कोई ए नाम का एलिमेंट था, कोई रिएक्शन हुई, अभी इसका ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू था, अब ए का ऑक्सीडेशन नंबर जीरो हो गया। जल्दी बताइए, जल्दी बताइए, हाँ जल्दी बताइए स्टूडेंट्स मुझे कि ये प्लस टू से जीरो जा रहा है, ऑक्सीडेशन नंबर कम हो रहा है या ज्यादा हो रहा है? जल्दी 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 बताओ फटाफट। कम हो रहा है, कम हो रहा है, और कम होने को क्या बोलते हैं, जल्दी बताओ। इधर डिक्रीज करता है तो क्या होता है, डिक्रीज करता है तो क्या होता है, बोलो बोलो बोलो, रिडक्शन। और इंक्रीज करता है तो क्या होता है, बोलो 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 बोलो, ऑक्सीडेशन, सही है। तो देखिए बच्चों, तो आपसे मैंने सवाल कहा कि भैया यहां पर क्या हो रहा है, तो आपने बोला देखो सर ए जो एलिमेंट है ना सर, पहले प्लस टू स्टेट में था, अब जीरो हो गया सर, प्लस टू से जीरो जा रहा है सर, तो सर रिडक्शन हो गया।
ठीक, अगला सवाल बच्चों, कोई बी नाम का एलिमेंट है, कोई बी नाम का एलिमेंट है और कोई बी नाम का एलिमेंट है, कोई बी नाम का एलिमेंट है, इस पे माइनस टू था और अब इस पे जीरो हो गया। जरा देख के जल्दी से बताइए, बढ़ रहा है कि घट रहा है, इंक्रीज या डिक्रीज, इंक्रीज या डिक्रीज, इंक्रीज या डिक्रीज, जल्दी से देख के बताओ नंबर लाइन पे, जल्दी से। इंक्रीज हो रहा है, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। कैसे? अरे जीरो से, सॉरी माइनस टू से कहाँ आ रहा है, जीरो पे, चेक कर लो, लेफ्ट से राइट जा रहा है, लेफ्ट से राइट जाएगा तो इंक्रीज होगा तो ऑक्सीडेशन होगा, तो हम बोलेंगे यहाँ ऑक्सीडेशन हो रहा है, यहाँ क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। आया कि नहीं आया? ये इमरजेंसी होता है, इमरजेंसी स्टाइल है, सवाल कोई भी करवा देगा ये। अभी आपके क्लास टेन से रिलेट करके बता दूंगा मैं, जो पुराने बच्चे उनको आता है। ठीक, एक बच्चा कह रहा है can we say that loss of electron is oxidation. हाँ भाई, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन ऑक्सीडेशन होता है और गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन रिडक्शन होता है। अभी हम वहाँ नहीं आ रहे हैं, ठीक है, वो सब क्लास में मैं पढ़ा चुका हूँ। अभी तो मेरे को सवाल कराना है भाई, अभी तो मेरे को सवाल कराने हैं सारे, सवाल हो जाए एग्जाम में पहले तो। ठीक ठीक, ये हो गया, बहुत बढ़िया। अब मैं आपसे सवाल बच्चों पूछता हूँ, देखते हैं आपके मन में क्या आता है। बच्चों कोई सी नाम का एलिमेंट है, कोई सी नाम का एलिमेंट है बच्चों, वो माइनस फोर से माइनस टू पे जा रहा है, डी माइनस टू पे, बताइए ऑक्सीडेशन की रिडक्शन, नंबर लाइन देख के बताइए, नंबर लाइन देख के बताइए फटाफट। Oxidation, very good very good very good. क्यों? क्योंकि माइनस फोर से माइनस टू बढ़ रहा है भाई, लेफ्ट से राइट जा रहे हो तो ऑक्सीडेशन हो रहा है। Very good very good very good. अब कल की सुनो, जो नेक्स्ट क्लास होगी, क्या पता शायद एक्स्ट्रा क्लास लूं आज मैं, भाई जो पढ़ा रहा हूं याद करके तब आना, पहले बता रहा हूं, क्योंकि आते ही मैं क्लास स्टार्ट कर दूंगा, आपको पुरानी बात मैं रिवाइज अब नहीं कराऊंगा, या पढ़ के आइएगा। अब सुनो, आ गया आ गया आ गया, ठीक। अब सुनो, अब बच्चों देखो, जितने भी मेटल होंगे, अगर वो जितने भी मेटल होंगे वो एटॉमिक फॉर्म में बैठे होंगे, अगर जैसे कि सुन लो, जितने भी मेटल जब वो एटॉमिक फॉर्म में बैठे रहेंगे, जैसे कि जैसे कि जैसे कि जैसे कि जैसे कि यहां पर ध्यान से चेक करो, जैसे कि बच्चों सोडियम ये एटॉमिक फॉर्म में बैठा हुआ है, ठीक, जैसे कि बच्चों आयरन अगर ये एटॉमिक फॉर्म में बैठा हुआ है, जैसे कि जैसे कि जैसे कि मैग्नीशियम अगर ये एटॉमिक फॉर्म में बैठा हुआ है, जैसे कि कैल्शियम अगर ये एटॉमिक फॉर्म में बैठा हुआ है, तो जब ये एटॉमिक फॉर्म में बैठे रहते हैं तो इनका ऑक्सीडेशन नंबर जीरो लेना है, तो इनका ऑक्सीडेशन नंबर जीरो लेना है, तो इनका ऑक्सीडेशन नंबर कितना लेना है, जीरो जीरो जीरो। लेकिन अब कंफ्यूज मत कर देना भैया, सुन लो, मैंने बोला जब ये अकेले बैठे रहते हैं, मैंने यहां नहीं बोला है, मैंने एनएसीएल में नहीं बोला है, पता लगा तुम, पता है कुछ बच्चे बोलेंगे जरूर कि सर एनएसीएल में सोडियम तो मेटल है सर, इसका जीरो ले लो। ये नहीं पढ़ाया है मैंने, ये नहीं पढ़ाया है मैंने। आपको बताया अगर ये अकेले बैठे हुए, अकेले कभी भी दिखाई पड़ जाए तो zero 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 zero, metal अकेला दिखाई पड़ जाए तो जीरो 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 जीरो। इसी तरीके से अगर नॉन मेटल अपने मॉलिक्यूलर फॉर्म में बैठे रहेंगे, नॉन मेटल अगर अपने मॉलिक्यूलर फॉर्म में बैठे रहेंगे सर, जैसे कि सर जैसे कि क्लोरीन एक नॉन मेटल है, Cl2 इसका मॉलिक्यूल है, ठीक, ऑक्सीजन एक नॉन मेटल है, ठीक, और इसके बाद <clears throat> ओके ध्यान से सुनिए, नॉन मेटल नाइट्रोजन है, ठीक, नॉन मेटल आपका फास्फोरस है P4, ये सब नॉन मेटल सल्फर है S8। तो जितने भी नॉन मेटल अकेले बैठे रहते हैं अपने मॉलिक्यूलर फॉर्म में, फिर से वही बात, ये किसी के साथ नहीं होने चाहिए अकेले, तो इनका ऑक्सीडेशन नंबर कितना लेना है, जीरो, जीरो, क्लोरीन का यहाँ जीरो, ऑक्सीजन का जीरो, नाइट्रोजन का जीरो, फास्फोरस का जीरो, सल्फर का जीरो, सही है, ये हो गया, ठीक, ये हो गया, ठीक, ओके, ये हो गया। अब इसके अलावा तीसरी बात, तीसरी बात, जो चार्ज होगा, सुनो भाई दिमाग मत लगा लेना, दो महीने के बाद पता चलेगा तुम इलेवेंथ क्लास में अपने टीचर से बोलोगे हमें तो ये पढ़ाया था, मैं टेंथ के लिए पढ़ा रहा हूँ, मुझे भी पता है चैप्टर बहुत बड़ा होता है ऑक्सीडेशन, वो सब मैं नहीं डिस्कस कर रहा हूँ, मेरे को आपका सवाल कराना है। जो चार्ज होगा वो ही ऑक्सीडेशन नंबर होता है। सुना सुना सुना, जो चार्ज होगा वही ऑक्सीडेशन नंबर होगा, जो चार्ज होता है सर वही ऑक्सीडेशन नंबर होता है सर। तो आइए जरा मैं आपसे सवाल पूछता हूं, देखते हैं आपके मन में क्या होता है बच्चों। बच्चों अगर मैंने आपको Fe3+ लिख के दे दिया तो बताओ इसका ऑक्सीडेशन नंबर कितना है, जल्दी से बताओ। Fe3+ लिख के दे दिया तो ऑक्सीडेशन नंबर कितना है, plus three, plus three, plus three, very good very good very good very good. अगर मैंने आपको Cl- लिख के दे दिया तो इसका ऑक्सीडेशन नंबर कितना है, इसका ऑक्सीडेशन नंबर कितना है जल्दी बताइए। माइनस वन, माइनस वन, अरे साइन के साथ बताओगे यार, साइन के साथ बताओगे भाई, ये तो साइन के साथ बता दो कम से कम, ठीक, ओके। तो अब मैं आपको एक सवाल दूं, आ जाइए, चलो एक दो सवाल और देते हैं। ओ के ऊपर टू माइनस अगर बैठा हुआ है ऐसे करके, अब बताइए ऑक्सीडेशन नंबर कितना है, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, ठीक ठीक ठीक, माइनस टू। अब ध्यान से सुनो, अब मैं आपको एक क्वेश्चन देता हूं बच्चों, मैंने दिया NaCl, ठीक, NaCl में आपको सोडियम का ऑक्सीडेशन नंबर बताना है और क्लोरीन का, तो भैया इसको तोड़ दो, इसके आयन नहीं तोड़ने आते हैं तुम्हें, बताओ, ठीक। तो इसका मतलब सोडियम का ऑक्सीडेशन नंबर प्लस वन और क्लोरीन का माइनस वन, आया कि नहीं आया बताओ, आया। अच्छा बच्चे बोलेंगे सोडियम का जीरो क्लोरीन का जीरो, क्यों भैया, किस लिए किस लिए किस लिए, अकेले थोड़ी ना बैठा हुआ है वो, अकेले थोड़ी ना बैठा हुआ है वो, तो कंपाउंड के फॉर्म में बैठा है NaCl में, है ना, तो इसका प्लस वन इसका minus one, very good very good very good. अगला सवाल, अगला सवाल, अगला सवाल, H2S में आप हाइड्रोजन का बताओ सल्फर का बताओ, ठीक। तो बच्चों इसको निकालने का तरीका होता है, क्या तुम्हें हाइड्रोजन का चार्ज याद है? जनरली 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 पूछ रहा हूं, क्या हाइड्रोजन का चार्ज याद है बताओ, प्लस वन की माइनस वन, प्लस वन की minus one, plus one, plus one, plus one. तो सुनो, हाइड्रोजन का प्लस वन तुम्हें याद है, सल्फर का निकाल लो, कैसे, सल्फर का एक्स मान लो और हाइड्रोजन कितने, टू, टू इंटू प्लस वन और इज इक्वल्स टू जीरो कर दो।
टू इंटू भाई हाइड्रोजन टू है ना, तो एक हाइड्रोजन का टू वन प्लस वन, तो टू का कितना होगा, टू इंटू प्लस वन, ठीक, और जीरो कर दो, एक्स की वैल्यू निकाल लो। तो आंसर क्या आया बताओ, आंसर क्या आया बताओ। हाइड्रोजन का प्लस वन, प्लस वन तुम्हें याद था और सल्फर का तुमने निकाल लिया माइनस टू, आया कि नहीं आया बताओ, बोलो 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 बोलो, आया कि नहीं आया बताइए। ठीक, आ गया, ठीक है। अब सुनिए ध्यान से, अब सुनिए ध्यान से, अगला सवाल मैं आपको देता हूँ। अम, अगला सवाल आपको क्या दें, चलिए F E C L two दे दिया मैंने तुम्हें, मान लो, ठीक। तो अब इसमें तुम्हें किसके ऊपर कॉन्फिडेंस है बताओ, क्लोरीन का कॉन्फिडेंस है या आयरन का, किसका याद है तुम्हें बताओ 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 बेटा। एक बच्चा पूछ रहा है इक्वेट टू जीरो क्यों किया, क्योंकि पूरे कंपाउंड के ऊपर जीरो है, पूरे कंपाउंड के ऊपर जीरो है, इसलिए इक्वेट टू जीरो किया है। अब हम वो सब नहीं पढ़ा रहे ना, आपको बता तो रहा हूँ भाई, ऐसे तो मैं जाऊंगा तब तो बहुत लंबा। इस पूरे के ऊपर जीरो है इसलिए इक्वेट टू जीरो किया है, ठीक। हाँ बताओ जरा ध्यान से, किसके ऊपर भरोसा है तुम्हें, जल्दी से बताइए। दोनों के ऊपर भरोसा है? गजब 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 कर रहे हो यार, नहीं ऐसे भरोसा मत किया करो, नॉन मेटल पे ज्यादा भरोसा किया करो, नॉन मेटल पे ज्यादा भरोसा किया करो, ठीक। तो क्लोरीन का याद है इसको, सही कह रहा है, क्लोरीन का याद है इसको, माइनस वन, क्लोरीन का याद है, आयरन का एक्स मान के निकाल लेगा, x plus two into chlorine कितने, टू, तो टू इंटू माइनस वन बराबर जीरो, क्योंकि पूरा कंपाउंड न्यूट्रल है, तो एक्स बराबर प्लस टू आ गया। तो आयरन का कितना है, प्लस टू है, खेल खत्म। सी एल का याद था, आयरन का निकाल लिया, सी एल का याद था, आयरन का निकाल लिया। कोई डाउट है, कोई डाउट है, जल्दी बताओ, बोलो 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 बोलो, कोई डाउट है? नहीं नहीं नहीं। अब सुनना, अब सुनना, अब सुनना ध्यान से, जल्दी से जल्दी से सुन लो और सुनते हुए तब जाना, क्योंकि मैं आपको सवाल क्लास टेंथ के हिसाब से भी कराऊंगा और इसके हिसाब से भी कराऊंगा, जिससे कि सवाल गलत ही नहीं होगा एग्जाम में, और क्योंकि ये गलत हो जाता है ना एग्जाम में। जल्दी से बच्चों, एम एन ओ टू में तुम्हें किसके ऊपर भरोसा है, ऑक्सीजन के ऊपर या मैग, या, या एम एन के ऊपर, किसके ऊपर भरोसा करोगे, जल्दी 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 बताओ। हाँ ओ के ऊपर, very good very good. O, O का टू माइनस होता है, याद है तुम्हें। अरे भैया ऑक्साइड पे टू माइनस चार्ज होता है, पूरी दुनिया को पता है। मैग्नीज का एक्स मान लिया और प्लस कितने ऑक्सीजन है, टू इंटू एक ऑक्सीजन पे चार्ज कितना होता है, minus two is equals to zero, तो x is equals to plus four, ठीक। अगला सवाल, यानी कि अब आंसर क्या आ रहा है, ऑक्सीजन पे टू माइनस और मैग्नीज का कितना है, प्लस फोर है ऑक्सीडेशन नंबर, ठीक। M N C L two में आपको किसके ऊपर भरोसा है, जल्दी बताइए, सी एल पे या एम एन पे, सी एल पे या एम एन पे, बोलो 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 बोलो, सी एल पे भरोसा है, very good very good very good, ठीक, सी एल पे भरोसा है तो मैग्नीज का एक्स मान लोगे और प्लस टू इंटू सी एल का माइनस वन लेके इक्वेट जीरो करोगे तो एक्स बराबर प्लस टू आ जाएगा। तो मैग्नीज पे आ गया प्लस टू और सी एल का हो गया माइनस वन, ओके। और जल्दी से जरा देख के बताओ यहाँ क्लोरीन का कितना होगा, जीरो, क्योंकि क्लोरीन मॉलिक्यूलर फॉर्म में बैठा हुआ है। यस और नो, यस और नो, यस और नो, जल्दी से, यस और नो, Yes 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 yes, chlorine molecular form में बैठा हुआ है, ठीक। तो इतना काम आपको करके आना है, तब आप नेक्स्ट क्लास में आओगे। ये जो लास्ट में कराया है यही चलेगा और चैप्टर खत्म हो जाएगा, फिर हम लास्ट टेन ईयर में आ जाएंगे, ठीक है। जाइए।